जिससे हम बच नहीं पाएँगे।
तो काफी सारे साइंटिस्ट के अपने आप खुदकुशी करने के बाद एक टीम बनती है जो कि सभी लोगों के बारे में पता लगाने की कोशिश कर रही थी कि आखिरकार दुनिया में चल क्या रहा है। और तब जाकर उन लोगों को पता चलता है कि असल में एलियन के सौ शिप्स उनके प्लेनेट से निकल चुके हैं ताकि वो अर्थ पर आकर अपना कब्जा कर सकें। तो कहानी की शुरुआत होती है उन्नीस के समय से, जहां पर हम लोग एक फिजिसिस्ट को देख पाते हैं जिसे राजा के सिपाही जान से मारने वाले थे, क्योंकि असल में वो फिजिसिस्ट ऐसी सारी चीजें बता रहा था जो कि सभी लोगों के समझ के परे थी। तब यहीं पर हम लोग उसी फिजिसिस्ट की बेटी को भी देख पाते हैं जिसका नाम था वेंजी। तब वो यहाँ पर अपने पिता को बचाने के लिए काफी ज्यादा चिल्ला रही होती है, लेकिन कोई भी उसकी बात पर ध्यान नहीं देता। अब यहाँ पर से सीन आता है 2024 में, जहाँ पर हम लोग काफी सारे साइंटिस्ट को देख पाते हैं जो कि अपनी अपनी रिसर्च बंद करने के बाद खुदकुशी कर लेते हैं। और ये बात सच में काफी ज्यादा शॉकिंग थी, क्योंकि जिन चीजों के ऊपर वो लोग रिसर्च कर रहे थे उन चीजों से दुनिया के भविष्य को बदला जा सकता था। और उन सभी लोगों के खुदकुशी करने के पीछे एक अजीब चीज कॉमन थी कि उन सभी लोगों को कुछ अजीब तरह के कोऑर्डिनेट दिखाई दे रहे थे जो कि सिर्फ उन्हें ही दिखाई दे रहे थे, और उन्होंने काफी सारे लोगों से इस बारे में जिक्र करा था, लेकिन किसी ने भी उनकी बात पर यकीन नहीं करा क्योंकि असल में वो कोऑर्डिनेट किसी और को दिखाई नहीं दे रहे थे। अब वेड नाम के हम एक ऑफिसर को देख पाते हैं जो कि एक इंटेलिजेंस एजेंसी का हेड था। तब वो डाशी नाम के अपने एक ऑफिसर को बुलाता है और उसे ये काम सौंपता है कि वो सभी चीजों के बारे में पता करे। और तब दाशी अपने एरिया की ही एक टीम के ऊपर नजर रखना चालू करता है जो कि वैज्ञानिकों की टीम थी, और उनकी ही टीम की एक मेंबर ने हाल ही में सुसाइड करी थी, जिसमें से एक का नाम था जिन, दूसरे का नाम था सॉल, तीसरे का नाम था ऑगी, चौथे का नाम था विल और पांचवें का नाम था जैक। तब यहाँ पर हम लोग जान पाते हैं कि असल में ये सारे के सारे लोग अपनी फील्ड में माहिर हैं। साथ ही हम लोग ऑगी के बारे में भी जान पाते हैं जिसने हाल ही में एक कंपनी खोली थी जो कि एक सुपर स्ट्रॉन्ग मटेरियल के ऊपर काम करने वाली थी। और अब हम लोग जैक के बारे में भी जान पाते हैं जो कि असल में एक मल्टी मिलीनियर था जो कि सभी लोगों की पैसों से रिलेटेड हेल्प करा करता था। अब रात में हम लोग ऑगी और साथी जिन को देख पाते हैं जो कि एक दूसरे से बातें करते हुए ड्रिंक कर रहे थे, जहां पर इन दोनों की बातों से हम लोग जान पाते हैं कि असल में दुनिया में जितने भी फिजिक्स से रिलेटेड लॉ बने हैं वो धीरे धीरे कर कर गलत साबित हो रहे हैं, जिस वजह से दुनिया के सभी साइंटिस्ट काफी ज्यादा परेशान थे। अब ऑगी इस बारे में बात कर ही रही थी, तभी अचानक से ही उसे उसकी आंखों के सामने एक काउंटडाउन दिखना चालू हो जाता है, जिस पर पहले तो ऑगी ज्यादा ध्यान नहीं देती, पर बाद में वो काउंटडाउन उसका पीछा नहीं छोड़ता और इसीलिए ऑगी इस बारे में जिन को भी बताती है, लेकिन जिन को वहां पर कोई भी काउंटडाउन नजर नहीं आ रहा था। और अब इस चीज का मतलब साफ था कि अब तक जितने भी साइंटिस्ट ने सुसाइड करी थी वो इसी काउंटडाउन की वजह से करी थी, और अब अगला नंबर किसी और का नहीं बल्कि ऑगी का होने वाला था।
तब पहले तो ओगी को लगता है कि शायद ज्यादा ड्रिंक करने की वजह से उसे ये सारे नंबर दिखाई दे रहे हैं, पर जब अगले दिन उसकी आंख खुलती है तब भी उसे वो सारे नंबर दिखाई दे रहे थे। और इसीलिए जब वो आज वेरा के मेमोरियल में जाती है तो वहां पर जाने के बाद वो जिन से इस बारे में दोबारा बात करती है, लेकिन जिन को अभी भी कोई भी नंबर नजर नहीं आ रहे थे, इसीलिए उसे अभी के टाइम पर ओगी की बातों पर भरोसा नहीं होता। और इसीलिए ओगी इस बारे में बाकी सभी लोगों से भी बात करने की कोशिश करती है, लेकिन किसी के पास भी इस चीज का जवाब नहीं था कि आखिरकार ओगी को वो सारे नंबर क्यों दिखाई दे रहे हैं। अब इस बात की वजह से ओगी काफी ज्यादा घबरा गई थी, जहां पर रात में हम लोग देख पाते हैं कि सभी लोग अपने घर जा चुके हैं, पर ओगी वहीं पर थी जो कि वहां पर बैठकर सिगरेट फूंक रही थी। और तभी वहां पर एक और लड़की सिगरेट लेकर पहुंच जाती है जिसका नाम था तातियाना, जो कि ओगी से बातें करते हुए उसे बताने लगती है कि अगर उसे काउंटडाउन को बंद करना है तो उसे अपने नैनो फाइबर वाले प्रोजेक्ट को भी बंद करना पड़ेगा, और अगर वो ऐसा नहीं करती है तो जैसे ही काउंटडाउन खत्म होगा वैसे ही वो भी बाकी सभी साइंटिस्ट की तरह जान से मारी जाएगी। अब पहले तो ओगी को उसकी बात पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं होता, इसीलिए अपनी बात पर भरोसा दिलाने के लिए तातियाना उसे बोलती है कि कल रात में 12 बजे आसमान की तरफ देखना, जहां पर पूरा का पूरा यूनिवर्स तुम्हें ये संकेत देगा कि तुम्हें उस प्रोजेक्ट को बंद कर देना चाहिए। अब इतना बोलने के बाद तातियाना वहां से गायब हो जाती है। अब अगले दिन हम लोग ओगी को देख पाते हैं जो कि सोल के साथ बाहर गई थी ताकि वो रात में 12 बजे आसमान की तरफ देख सके और उसे सारे के सारे संकेत मिल सके। और अब जैसे ही घड़ी में 12 बजता है वैसे ही आसमान में मौजूद सभी के सभी स्टार्स बहुत बुरी तरह से फ्लिकर करने लगते हैं, जो चीज देखने के बाद सभी लोग काफी ज्यादा शौक थे क्योंकि किसी की भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार चल क्या रहा है। और अब कहीं ना कहीं योगी को तातियाना की बात पर भरोसा होने लग गया था कि जैसे ही काउंटडाउन खत्म होगा वैसे ही वो भी मारी जाएगी, इसीलिए वो खुद को बचाने के लिए अगले ही दिन जाकर नैनो फाइबर वाले प्रोजेक्ट को बंद कर देती है। पर इस बात की वजह से ओगी के सारे के सारे एम्प्लॉय काफी ज्यादा शौक थे क्योंकि किसी को भी ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि आखिरकार वो इतना आगे आकर रुक कैसे सकती है, क्योंकि कुछ ही समय में उनकी रिसर्च भी खत्म होने वाली थी। लेकिन ओगी अभी किसी की भी बातों पर ध्यान नहीं देती, वो सिर्फ अपने काउंटडाउन की तरफ देखने लगती है जो कि उसकी आंखों के सामने से गायब हो गया था। और इस चीज का मतलब साफ था कि असल में जितने भी साइंटिस्ट मारे गए उन सभी लोगों को भी कोई ना कोई रिसर्च बंद करने के लिए बोला गया होगा, पर जब उन लोगों ने अपनी रिसर्च को बंद नहीं करा तो वो सभी लोग मारे गए। लेकिन अभी के टाइम पर भी ओगी को समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार तातियाना कौन थी जो कि फिजिक्स के सारे नियमों को चेंज कर सकती थी। वहीं दूसरी तरफ हम लोग जिनको देख पाते हैं जो कि जब वेरा की माँ के पास उनसे बात करने के लिए पहुंचती है तो वेरा की माँ उसे एक वर्चुअल रियलिटी हेलमेट देती है जो कि असल में वेरा का ही था। और वेरा अपने मरने से पहले उस वर्चुअल रियलिटी हेलमेट के साथ काफी ज्यादा टाइम स्पेंड कर रही थी, जो चीज जानने के बाद जिन काफी ज्यादा शौक होती है। और साथ ही जिन उस हेलमेट को देखते ही समझ गई थी कि उस हेलमेट के अंदर काफी ज्यादा आगे की टेक्नोलॉजी का यूज हुआ है और वैसे कोई टेक्नोलॉजी वेरा के पास तो अवेलेबल थी ही नहीं। इसका मतलब यही था कि ये हेलमेट वेरा का तो नहीं था, पर उसके पास वो हेलमेट कहाँ से आया वही सब जानने के लिए तुरंत ही जिन उस हेलमेट को पहन लेती है, जिसको पहनने के बाद वो एक अलग ही दुनिया में पहुंच गई थी, जहां पर जाने के बाद वो काफी ज्यादा शौक होती है क्योंकि असल में उनकी दुनिया में कोई ऐसा वीआर अभी तक नहीं बना था जो कि इतनी ज्यादा रियलिस्टिक फुटेजेस दिखाता हो।
और कमाल की बात तो ये थी कि जिन उस हेलमेट की मदद से जो भी चीजें देख पा रही थी वो उन्हें फील भी कर सकती थी और फील करने के साथ साथ वो उन्हें स्मेल तक कर सकती थी, जो चीज उसे और ज्यादा शौक में डाल देती है। और इसीलिए जिन तुरंत ही इस बारे में जैक को बताती है और अब जब जैक को इस बारे में पता चलता है तो वो खुद भी काफी ज्यादा शौक होता है और इसीलिए ये दोनों डिसाइड करते हैं कि ये लोग उस वर्चुअल रियलिटी गेम में जाकर पता लगाने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार वहां पर चल क्या रहा है, जहां पर जाने के बाद इन लोगों का अलग-अलग लेवल में अलग-अलग परेशानियों से सामना होता है। जिन परेशानियों को हल करने के दौरान इन लोगों को ये बात समझ में आ गई थी कि असल में इस गेम को डिजाइन ही इस तरह से करा गया है कि जो भी इस गेम को खेलेगा उसे उस प्लेनेट के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी हो जाएगी जिस प्लेनेट पर इस गेम को बनाया गया था। अब उस गेम में तीन लेवल को बनाया गया था जो कि प्लेनेट की तीन बड़ी प्रॉब्लम को दर्शाते थे, जिसमें से पहली प्रॉब्लम थी आग की, दूसरी प्रॉब्लम थी पानी की और तीसरी प्रॉब्लम थी ग्रेविटी की, जो कि कभी भी आपदा के रूप में वहां पर मौजूद लोगों पर बरसने लगती थी। और ऐसा इसी वजह से होता था क्योंकि ये प्लेनेट तीन सन के बीचों बीच था, जिस वजह से ये कभी भी किसी एक सन की फिक्स ऑर्बिट पर नहीं घूमता था। ये अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग सन के ऑर्बिट पर घूमता था, जिस वजह से यहाँ पर ज्यादातर प्राकृतिक आपदाएं आया करती थी। और अब क्योंकि जिन और जैक ने अपनी बुद्धिमानी की मदद से उन गेम्स को पार कर लिया था, इसी वजह से उन्हें गेम का विजेता घोषित कर दिया जाता है। साथ ही उन्हें बोला जाता है कि वो जल्दी ही उस गेम के मेकर से मिल पाएंगे, जहां पर इन लोगों की मुलाकात और भी काफी सारे साइंटिस्ट से होने वाली थी जिन लोगों ने भी इस गेम को पार कर लिया था। अब आगे हम लोग दाशी को देख पाते हैं जो कि वेड के साथ खड़ा हुआ था और यहाँ पर इन लोगों के हाथ भी वैसा ही सेम हेलमेट लग गया था जैसा कि उन सभी साइंटिस्ट के पास था। और तब दाशी उस हेलमेट के ऊपर थोड़ी सी रिसर्च करता है और तब जाकर उसे पता चलता है कि असल में उस हेलमेट को बनाया ही इसीलिए गया है ताकि वो इंसानों के न्यूरॉन्स को चेक करने के बाद बता सके कि कौन इंसान कितना ज्यादा समझदार है। और अब वो डिसाइड करता है कि वो उस इंसान के बारे में पता लगाएगा जिसने ये सारे के सारे हेलमेट बाकी लोगों के पास डिलीवर करे थे। अब क्योंकि दाशी ने ऑगी के ऊपर भी नजर रखी हुई थी, इसलिए उसे पता चल जाता है कि असल में ऑगी ने अभी के टाइम पर अपनी रिसर्च बंद कर दी है। जो चीज जानने के बाद तुरंत ही दाशी उसके पास जाता है ताकि वो उस चीज का कारण जान सके। अब पहले तो उसे ऑगी कुछ भी नहीं बता रही होती क्योंकि ऑगी को लग रहा था कि शायद दासी उसकी बात पर भरोसा नहीं करेगा, जिस पर दाशी उसे बताता है कि उसे उसकी बात पर पूरा भरोसा है और इसीलिए अब ऑगी भी उसको तातियाना वाली बात और साथ ही काउंटडाउन वाली बात बता देती है। जो चीज जानने के बाद दाशी को उसकी बात पर भरोसा हो रहा था क्योंकि असल में उसने उस दिन की सीसीटीवी फुटेज चला रखी थी जिस दिन तातियाना और ऑगी आपस में बैठकर बातें कर रहे थे। अब उस सीसीटीवी फुटेज की कमाल की बात तो यही थी कि उसमें तातियाना नजर नहीं आ रही थी, बस वो जो सिगरेट पी रही थी वो सिगरेट ही जलती हुई नजर आ रही थी। और अब ये सारी चीजें देखने के बाद ये दोनों ही काफी ज्यादा शौक थे क्योंकि इनकी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार कोई कैसे वेदर के साथ छेड़छाड़ कर सकता है और साथ ही कोई इंसान कितना ज्यादा पावरफुल कैसे हो सकता है कि वो कुछ भी कर सके। अब वहीं हम लोग जिन और जैक को देख पाते हैं जो कि असल में उस मेकर से मिलने के लिए पहुंच गए थे, जहां पर जाने के बाद इनकी मुलाकात होती है तातियाना से।
जो कि सबसे पहले तो इन्हें कॉन्ग्रेचुलेट करती है क्योंकि ये लोग लेवल फोर में पहुंच गए थे। साथ ही वो इन्हें ये भी बताती है कि जो सारी चीजें इन लोगों ने देखी थी वो सारी की सारी असली थी, क्योंकि अर्थ से लगभग 400 लाइट ईयर दूर बिल्कुल ऐसा ही सेम प्लेनेट मौजूद है जहां पर रहने वाले लोग ऐसी चीजों का रोज ही सामना करते हैं जिनको सेंटी बोला जाता था। और साथ ही उन लोगों को ये बात धीरे धीरे कर कर पता चल गई थी कि अगर वो ज्यादा टाइम तक यहाँ पर रहेंगे तो सारे के सारे लोग मारे जाएंगे। और इसीलिए इन लोगों ने डिसाइड करा कि वो जल्दी से जल्दी किसी दूसरे प्लेनेट को ढूंढेंगे जहां पर जीवन मौजूद हो, जिसके बाद ही उन्हें अर्थ के बारे में पता चला और उन लोगों ने डिसाइड करा कि वो अर्थ पर आकर ही रहेंगे। और इसीलिए वो लोग लगभग 1000 स्पेसशिप लेकर वहां पर से निकल गए ताकि वो जल्दी से जल्दी अर्थ पर पहुंचकर यहाँ के लोगों को मारते हुए यहाँ पर कब्जा कर सकें। और यहाँ पर सिर्फ वही इंसान जिंदा रहने वाला था जो कि उन एलियंस का साथ देता ताकि वो यहाँ पर आकर कब्जा कर सके। इसीलिए उन्होंने अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई जिसमें तातियाना भी शामिल है और यहाँ पर और भी लोग मौजूद हैं जो कि उन एलियन का साथ देने वाले थे। और तब तातियाना यहाँ पर यह भी रिवील करती है कि कुछ सालों से उनकी ऑर्गेनाइजेशन ऐसे साइंटिस्ट को मरवा रही है जिनकी वजह से अर्थ काफी ज्यादा आगे निकल सकती है, क्योंकि अगर अर्थ आगे निकल गई तो वो बड़े आराम से सेंटी एलियंस को मार देगी। अब ये बात जानने के बाद जैक को काफी ज्यादा गुस्सा आती है और वो डिसाइड करता है कि वो इन लोगों की ऑर्गेनाइजेशन में शामिल नहीं होगा। पर हम लोग जिनको देख पाते हैं जिसने डिसाइड कर लिया था कि वो सेंटी एलियंस के साथ ही शामिल होगी। अब अभी के टाइम पर जैक तो यहाँ से निकल जाता है, पर हम लोग जिनको देख पाते हैं जो कि अभी भी लगातार तातियाना से बातें करे जा रही थी। और तब तातियाना यहाँ पर जिनको एक ऑफर लेटर देती है जो कि असल में एक मीटिंग का ऑफर लेटर था जिसमें इन लोगों की बॉस आने वाली थी और उसी ने ही इस ऑर्गेनाइजेशन की शुरुआत करी थी। अब हम लोग उस स्टोरी को आगे कंटिन्यू देख पाते हैं जहां पर वेंजी अपने पिता को नहीं बचा पाई थी। उसके बाद उसे पुलिस वालों ने पकड़ लिया था और उसको काफी समय के लिए जेल में डाल दिया गया था। और क्योंकि उस समय के लोगों को ये लगता था कि विज्ञान उनके धर्म को भ्रष्ट कर रहा है, इसीलिए वहां पर साइंस के बारे में पढ़ाई करना भी गुनाह था। लेकिन वेंजी, जिसको साइंस में काफी ज्यादा इंटरेस्ट था, वो अपने साथ एक बुक लेकर चला करती थी जो कि फिजिक्स की थी। लेकिन एक बार काफी सारे सैनिकों की नजर उस बुक पर पड़ गई, जिसके बाद वेंजी को वापस से जेल में डलवा दिया गया। लेकिन उस समय पर भी वेंजी ने पढ़ाई करना बंद नहीं करा। वो फिजिक्स की काफी सारी थ्योरीज को लिखती गई और साथ ही उन्हें सॉल्व भी करती गई। जो सब देखते हुए वहां के जनरल ने उसे अपनी रिसर्च टीम में शामिल कर लिया, जहां पर जाने के बाद वेंजी कुछ ही समय में सभी लोगों की चहेती बन गई। और साथ ही वहां पर उन्होंने एक ऐसा रेडियो सिग्नल बना लिया था जिसकी मदद से वो लोग स्पेस में भी सिग्नल भेज सकते थे, ताकि अगर उनके अलावा कोई और प्रजाति ब्रह्मांड में मौजूद हो तो वो उनके सिग्नल को पाकर उनसे कांटेक्ट कर सके। अब पहले तो उन्हें उस चीज में कोई भी कामयाबी नहीं मिलती, क्योंकि किसी को भी नहीं पता था कि असल में ब्रह्मांड में कोई और जीवन मौजूद है या फिर नहीं। लेकिन एक दिन वेंजी सन के ऊपर ही अपने सिग्नल को सेंड कर देती है, जो कि सन से रिफ्लेक्ट करते हुए एक ऐसी एलियन सभ्यता के पास पहुंच जाते हैं जो कि खुद भी एक हैबिटेबल प्लेनेट को ढूंढ रही थी, जो कि तुरंत ही वेंजी को रिप्लाई करते हैं कि वो जल्दी से जल्दी अर्थ पर आकर अर्थ के ऊपर अपना कब्जा जमाना चाहते हैं। और ये चीज सुनने के बाद पहले तो वेंजी सोच में पड़ जाती है कि उन्हें उन एलियंस की मदद करनी चाहिए या फिर नहीं, पर क्योंकि उसे पता था कि यहाँ के लोग काफी ज्यादा बुरे हैं और साथ ही उन्होंने उसके पिता की भी जान ली थी, इसीलिए वेंजी डिसाइड करती है कि वो उन एलियंस की मदद करेगी ताकि वो यहाँ पर मौजूद सभी लोगों को मजा चखा सके।
और इसीलिए वो उन्हें अर्थ की लोकेशन बता देती है और साथ ही उनसे कांटेक्ट में रहती है, जिसके बाद उसकी मुलाकात होती है माइक नाम के एक आदमी से, जिसके विचार भी बिल्कुल वेंसी की ही तरह थे। और क्योंकि माइक एक बिलीनियर था, इसीलिए वो अपनी पावर और पैसे का यूज करते हुए वेंजी को चाइना से निकाल लेता है, जिसके बाद वो उसे लेकर आ जाता है यूएसए में, जहां पर वो काफी सारे शिप्स लेते हैं, जिसमें ही वो बहुत बड़े बड़े रेडियो ट्रांसमीटर लगाते हैं ताकि वो जल्दी से जल्दी एलियन को कांटेक्ट कर सकें और उन लोगों से और ज्यादा जानकारी ले सकें। और इस बात का मतलब यही था कि तातियाना के लीडर कोई और नहीं बल्कि वेंजी और माइक ही थे। और उसके बाद ही उन लोगों ने एलियंस को सभी जानकारी दे दी कि इंसान किस तरह से रहते हैं और वो किस तरह के लोग हैं। जो चीज जानने के बाद एलियन ने डिसाइड करा कि वो वहां पर आकर इंसानों को खत्म कर कर वहां पर कब्जा करेंगे। खैर, अभी के टाइम पर हम लोग प्रेजेंट टाइम में जैक को देख पाते हैं, जो कि जब अपने घर में पहुंचता है तो वहां पर तातियाना पहुंचकर उसे जान से मार देती है, क्योंकि जैक को उनके कल्ट के बारे में सारी चीजें पता चल गई थी और जैक ने उनके कल्ट में आने के लिए भी मना कर दिया था, जिस बात की वजह से ही तातियाना को काफी ज्यादा गुस्सा आई थी। अब जब इस बारे में अगले दिन जिन को पता चलता है तो वो काफी ज्यादा डर जाती है और साथ ही उसको समझ में आ गया था कि शायद उसे तातियाना का साथ नहीं देना चाहिए और इसीलिए वो डिसाइड करती है कि वो दाशी और वेड को सब कुछ बता देगी। इसीलिए वो तुरंत ही दाशी और वेड को सारी की सारी सच्चाई बता देती है कि कैसे सेंटी एलियन यहाँ पर आने के बाद सभी लोगों को मारने वाले हैं। तब दाशी उसको प्लान बताता है कि जिनको उन लोगों के साथ रहने का नाटक करना है ताकि वो ज्यादा से ज्यादा जानकारी उन लोगों के बारे में पता कर सके, जिस पर जिन भी मान जाती है। अब वहीं दूसरी तरफ हम लोग माइक को देख पाते हैं, जो कि अभी के टाइम पर बूढ़ा हो गया था और साथ ही वो अभी भी उसी शिप में था जिसकी मदद से वो उन एलियन से कांटेक्ट करा करता था और वो पिछले 50 साल से यहीं पर मौजूद रहकर ह्यूमंस के बारे में छोटी से छोटी जानकारी एलियंस को दे रहा था। और आज वो उन्हें झूठ के कॉन्सेप्ट के बारे में बताता है कि कैसे इंसान अपनी गलतियों को छुपाने के लिए झूठ बोलता है। लेकिन एलियंस को तो इस चीज के बारे में पता ही नहीं था, क्योंकि उनके प्लेनेट पर हमेशा सच बोला जाता था और उन्हें ये बात तो पता ही नहीं थी कि इंसान अपने झूठ को छुपाने के लिए किस हद तक जा सकता है। अब ये चीज जानने के बाद एलियंस का विश्वास माइक के ऊपर से भी हट गया था, इसीलिए वो डिसाइड करते हैं कि वो आगे से माइक को कोई भी रिप्लाई नहीं करेंगे, जिससे माइक काफी ज्यादा घबरा गया था, क्योंकि उसे ये बात पता थी कि अगर जैसे ही एलियंस आएंगे और अगर वो माइक को अपने साथ नहीं रखना चाहेंगे तो वो माइक को कभी भी जान से मार सकते हैं। खैर, शायद इस बुड्ढे को ये दिमाग लगाना चाहिए था कि 400 सालों तक तो ये वैसे भी जिंदा नहीं रहने वाला। अब आगे हम लोग जिनको देख पाते हैं जो कि उसी मीटिंग में पहुंच गई थी जहां पर उसे तातियाना ने बुलाया था। तब वहां पर हम लोग देख पाते हैं कि और भी काफी सारे साइंटिस्ट मौजूद थे जो कि लेवल 4 में पहुंच गए थे। तभी यहाँ पर वेंजी भी पहुंच जाती है जिसने खुद ही इस कल्ट को फाइंड आउट करा था। तब वो यहाँ पर मौजूद लोगों को बताती है कि 400 सालों में उनके भगवान यहाँ पर आने वाले हैं। इसका मतलब था कि वो एलियंस, और जब तक वो लोग यहाँ पर नहीं पहुंच जाते तब तक इन लोगों को उन साइंटिस्ट को तरक्की करने से रोकना है जो कि अर्थ को बहुत ज्यादा एडवांस बना देंगे, क्योंकि अगर वो लोग यहाँ पर पहुंचे और अर्थ के लोगों ने उन्हें हरा दिया तो इन लोगों के कल्ट को बनाने का कोई भी फायदा नहीं होगा। अब यहाँ पर मौजूद वेंजी अपने भगवान के बारे में लंबी लंबी फेंकी रही थी, तभी अचानक से ही यहाँ पर दाशी और काफी सारे पुलिस ऑफिसर पहुंच जाते हैं जो कि तुरंत ही यहाँ पर पहुंचकर सभी लोगों को गिरफ्तार करने लगते हैं। पर हम लोग वेंजी को देख पाते हैं जो कि बिल्कुल भी घबराई नहीं थी, जैसा कि उसे पहले से ही इन सब चीजों के बारे में पता हो।
अब क्योंकि तातियाना को ये बात समझ में आ गई थी कि जिन ने ही उन लोगों को धोखा दिया है, इसीलिए वो जिन के ऊपर ओपन फायर करना चालू कर देती है। पर तभी हम लोग दाशी को भी देख पाते हैं जो कि किसी तरह से जिन को बचा लेता है। साथ ही अभी तक दाशी और उसकी टीम ने वेंजी और साथ ही माइक को भी गिरफ्तार कर लिया था, जिनको जब पुलिस स्टेशन में लेकर आया जाता है तो उन लोगों से सारी की सारी सच्चाई उगलवा ली जाती है। और साथ ही इन लोगों को उस शिप की लोकेशन भी मिल गई थी जिस शिप पर सारे के सारे रेडियोज मौजूद थे। और तब यहाँ पर भी डिसाइड करता है कि वो किसी भी तरह से उन शिप पर जाएगा ताकि वो सारे के सारे डेटा को अपने पास ला सके, जिससे उसे ये बात पता चल सकती है कि असल में इन लोगों ने अभी तक उन एलियंस को इंसानों के बारे में क्या क्या बताया है। साथ ही वेड ने डिसाइड कर लिया था कि वो लोग वहां से निकलने से पहले पूरे के पूरे शिप को बर्बाद कर देंगे, इसीलिए ये लोग ऑगी के पास जाते हैं ताकि ये लोग उसकी नैनो टेक्नोलॉजी का यूज कर सकें, जिस पर ऑगी भी मान जाती है। और अब इन लोगों ने उसकी एलियन टेक्नोलॉजी की मदद से उस शिप के ऊपर अटैक कर कर वहां पर मौजूद सभी लोगों को जान से मार दिया था, जिसमें वहां पर मौजूद माइक भी मारा गया था। साथ ही वेड को वो सारा का सारा डेटा भी मिल गया था जो भी ह्यूमंस के बारे में इन लोगों ने एलियंस तक पहुंचाया था। अब यहाँ पर हम लोग जान पाते हैं कि असल में उन एलियंस ने माइक को इसी वजह से मरवाया क्योंकि उन एलियंस का माइक के ऊपर से विश्वास पहले ही उठ गया था। रेस्ट इन पीस बुड्ढा। खैर हम लोग वेड को देख पाते हैं जो कि जब सारे डेटा को लेकर अपने ऑफिस में पहुंचता है तो वहां पर कोई भी उस डेटा को रीड नहीं कर पा रहा था, लेकिन बाद में सेंटी एलियंस अपनी टेक्नोलॉजी के थ्रू ही उन सभी डेटा को रीडेबल बना देते हैं क्योंकि उनके सिस्टम में झूठ बोलने जैसी कोई भी चीज शामिल ही नहीं थी। तब वेड और जिन तुरंत ही उस वीआर हेलमेट को पहनते हैं ताकि वो जल्दी से जल्दी उन सारे डेटा के बारे में जान सके। जहां पर पहुंचने के बाद ये लोग देखते हैं कि इनके सामने एक औरत खड़ी हुई थी। तो वो औरत इन्हें बताती है कि असल में ये लोग इंसान से काफी ज्यादा डरते हैं क्योंकि 50 साल पहले इन लोगों ने अपने सफर को चालू करा था। उस टाइम पर इंसान कुछ भी नहीं था, पर अभी के टाइम पर इन लोगों ने इतनी ज्यादा तरक्की कर ली है कि ये लोग कुछ भी कर सकते हैं। और जब तक 400 साल बीतेंगे शायद तब तक इंसान और भी काफी ज्यादा तरक्की कर लेगा, जिसकी मदद से वो सेंटी एलियंस को बहुत आराम से खत्म कर सकते हैं। और उसी चीज से बचने के लिए इन लोगों ने एक ऐसी एआई को बनाया जिसके अंदर कोई भी मास्क नहीं था और साथ ही वो लाइट की स्पीड से ट्रेवल कर सकता था, जिसके बाद उसकी वेव्स अर्थ तक आई और उन्होंने चारों तरफ से अर्थ को घेर लिया। और उसके बाद उन्होंने उस साइंटिस्ट को चुना जो कि देश को बदल सकते थे, जिसके बाद उन्होंने उस काउंटडाउन को उन लोगों को दिखाना चालू करा ताकि वो लोग डर जाएं और अपनी सारी की सारी रिसर्च को बंद कर दें, जिसमें वो कुछ हद तक कामयाब भी हो गए। पर कुछ साइंटिस्ट ऐसे थे जिन्होंने अपनी रिसर्च को बंद करने से साफ इनकार कर दिया, इसीलिए इन लोगों के पास कोई और रास्ता नहीं बचा और उन लोगों ने मिलकर उन सभी साइंटिस्ट को मार दिया। और इसीलिए फिजिक्स के लॉ के साथ ये लोग जो भी छेड़छाड़ करते हैं वो सारी की सारी चीजें उस एआई की मदद से ही होती हैं और उस एआई की मदद से वो लोग किसी के ऊपर भी नजर रख सकते थे। अब आगे वो औरत उस एआई को पूरी अर्थ के पास विजिबल कर देती है जिसे सभी लोग देख पा रहे थे, जिसमें एक आंख भी बनी हुई थी जो कि उन सभी को देखे जा रही थी, जिसको देखने के बाद सभी लोग काफी ज्यादा घबरा जाते हैं क्योंकि उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार यहाँ पर चल क्या रहा है।
अब जब ये सारी की सारी चीजें लोगों के सामने आती हैं तो पूरी की पूरी दुनिया में बहुत बुरी तरह से भगदड़ मच जाती है। सभी लोग सड़कों पर उतर आए थे क्योंकि उन्हें भरोसा हो गया था कि उनकी गवर्नमेंट उन्हें प्रोटेक्ट नहीं कर सकती। तब इंटरनेशनल यूनियन सभी लोगों के सामने आता है और सबको बताता है कि अभी के टाइम पर उन एलियंस को यहाँ पर पहुंचने में 400 साल हैं और तब तक इंसान तैयारी कर सकता है ताकि वो एंड वक्त पर उन एलियंस से मुकाबला कर सके। और साथ ही अब यूनियन ये भी डिसाइड करता है कि सभी देश एक साथ आएंगे ताकि वो जल्दी से जल्दी उन एलियन को हराने का रास्ता खोज सकें। अब आगे हम लोग वेड को देख पाते हैं जो कि काफी सारे साइंटिस्ट की टीम की मदद से एक ऐसा प्रोटोटाइप बनवाता है जो कि खुद भी लाइट की स्पीड से ट्रेवल कर सकता था। और इन लोगों का प्लान ये था कि उनका ये प्रोटोटाइप जाकर एलियंस की स्पेसशिप से टकरा जाएगा, जिसके बाद उनकी सारी की सारी शिप्स तबाह हो जाएंगी। साथ ही वेड ने डिसाइड कर लिया था कि वो सुपर कंप्यूटर से एलियंस के बारे में सारे के सारे डेटा को इकट्ठा करेगा, इसीलिए वो डिसाइड करता है कि वो एक आदमी के ब्रेन को उस प्रोटोटाइप के अंदर रखेगा जो कि जैसे ही उस सुपर कंप्यूटर से टकराएगा वैसे ही सारा का सारा डेटा उस ब्रेन के अंदर ट्रांसफर हो जाएगा। और उस ब्रेन को निकालने के लिए ये लोग डिसाइड करते हैं कि वो लोग विल को चुनेंगे, क्योंकि असल में विल को कैंसर था और वो कुछ ही समय में मरने वाला था। तब विल भी इस चीज के लिए मान जाता है और उसके ब्रेन को निकालकर उस प्रोटोटाइप के अंदर रखा जाता है। उसके बाद जब उस प्रोटोटाइप को लॉन्च करा जाता है तो वो पहले के टाइम पर तो सही काम कर रहा था, पर जैसे ही वो अपने डेस्टिनेशन पर पहुंचने वाला होता है वैसे ही एंड मौके पर वो अपनी डेस्टिनेशन से भटक जाता है, जिससे सभी लोग काफी ज्यादा परेशान हो गए थे क्योंकि उनकी समझ में आ गया था कि असल में अभी के टाइम पर विल का ब्रेन पूरे के पूरे स्पेस में चक्कर लगाता रहेगा। अब जैसे ही ये सारी की सारी चीजें लोगों को पता चलती हैं तो वो लोग और ज्यादा गुस्से में आ जाते हैं, क्योंकि उनकी ये बात समझ में आ गई थी कि शायद यहाँ की गवर्नमेंट इन लोगों की कोई भी मदद नहीं कर सकती। पर मिलिट्री की वजह से किसी तरह से उन लोगों को काबू कर लिया जाता है। आगे हम लोग वेड को देख पाते हैं जो कि राज वर्मा नाम के एक आदमी से मिलता है जो कि एक मिलिट्री ऑफिसर था, जिसके ही नेतृत्व में यहाँ पर मौजूद लोग चांद पर एक बेस बनाएंगे ताकि वो एलियंस के आने पर उन एलियंस से मुकाबला कर सकें। वहीं हम लोग तातियाना और साथ ही वेंजी को देख पाते हैं जो कि इंतजार कर रहे थे कि कब एलियंस यहाँ पर आए, क्योंकि जैसे ही एलियंस यहाँ पर आते वो यहाँ पर मौजूद सभी लोगों को खत्म कर देते। तब हम लोग यूनियन की उसी मीटिंग को देख पाते हैं जहां पर दुनिया भर से साइंटिस्ट आने वाले थे और उन्हीं सभी साइंटिस्ट में से किसी तीन साइंटिस्ट को चुना जाने वाला था जो कि पूरी दुनिया की सरकार के ऊपर भी रहेंगे और वो लोग जो भी बोलेंगे दुनिया भर की सरकार को उनकी बातें माननी पड़ेंगी ताकि वो लोग इंसान को एलियन से लड़ने में मदद कर सकें। तब यहाँ पर सोल को भी चुना जाता है, जो चीज देखने के बाद सोल काफी ज्यादा शौक था। तब यहाँ पर इन सभी लोगों को बताया जाता है कि असल में उन एलियंस को उनके सुपर कंप्यूटर की मदद से सभी चीजों के बारे में पता चल जाएगा, इसीलिए इन सभी लोगों को अपने प्लान्स को अपने दिमाग में रखना है, क्योंकि कहने को वो सुपर कंप्यूटर कुछ भी कर सकता है पर वो इनके दिमाग को नहीं पढ़ सकता, इसीलिए इन्हें अपने छोटे से छोटे आइडिया को भी अपने दिमाग में रखना है। अब इस सीजन के आखिरी सीन में हम लोग दाशी को देख पाते हैं जो कि जिन और सोल के साथ एक जगह पर पहुंचता है जहां पर काफी सारे बग्स मौजूद थे। और तब दाशी ड्रिंक करते हुए इन दोनों से बोलता है कि बेशक से वो एलियन हमें बग समझते हो, पर इन्हें ये बात समझ में आनी चाहिए कि एक बग अपनी जान को बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है और जब वो लोग आएंगे तो इंसान भी अपनी जान को बचाने के लिए किसी भी हद तक जाएगा।
और अब इसी के साथ ये सीरीज यहीं पर खत्म होती है। तो उम्मीद है कि एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी होगी। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट करना और वीडियो को भी लाइक करना। मैं ऐसी ही और मजेदार एक्सप्लेनेशन वीडियोस लाता रहूंगा। खैर, तब तक के लिए टाटा और गुड बाय।